इस तरीके से इस साल मुंबई में पिछले साल के अकॉर्डिंग धूमधाम से गणपति विसर्जन हुआ और आशा है अगले साल से हम जैसे हमेशा होता था ढोल और डांस के साथ वैसे गणपति विसर्जन होगा। आज के व्लॉग में आप सभी का स्वागत है और हम जा रहे हैं नेरल, मैं, मम्मी और राहुल। वडाला स्टेशन पे अभी हम हैं। यहाँ से हम ट्रेन पकड़ेंगे कुर्ला के लिए और कुर्ला से नेरल के लिए फास्ट ट्रेन। वडाला स्टेशन से भी बांद्रा और अंधेरी डायरेक्ट ट्रेन जाती है। ये ट्रेन यहाँ पे रुकेगी और यहीं से रिटर्न अंधेरी जाएगी। और ये देखिए हमारी पनवेल की भी ट्रेन आ गई, इससे हम लोग जाएंगे कुर्ला तक। हम कुर्ला स्टेशन पर पहुँच गए प्लेटफॉर्म नंबर 5 पर। 5 से हमें फास्ट ट्रेन मिल जाएगी करजत के लिए, उससे हम नेरल उतर जाएंगे। कुर्ला स्टेशन पे ज़्यादा भीड़ नहीं है, कम भीड़ है आज। ज़ोरदार बारिश हो रही है, ये देखिए अब ट्रेन से नीचे पानी गिर रहा है, बहुत तेज़ बारिश हो रही है अभी। पूरी ट्रेन एकदम धो उठी है, ऐसा लगता है जैसे अभी अभी जस्ट धो के निकाली गई है। पूरी ट्रेन बहुत अच्छे से धोई हुई है क्योंकि बारिश बहुत तेज़ हो रही है। अब हमारी भी ट्रेन आ गई है, करजत जाने वाली है 8:10 की। हमारे भी इस ट्रेन में आज भीड़ नहीं है, नहीं तो खड़े होके जाना पड़ता था। थाने स्टेशन पे हम लोग पहुंच गए हैं। पूरा डिब्बा खाली हो गया, जस्ट हम नेरल पहुंचने वाले हैं और पूरे डिब्बे के सब लोग उतर चुके हैं। और ये देखिए आप neral_station.
यहाँ बहुत सारे लोग उतरते हैं, देखो नेरल में ना। हम नेरल पहुँच गए और अभी टाइम हो रहा है 9:32। यहाँ ठंडी लागत है ना <laughs> लेकिन बहुत अच्छा लगता है यहाँ के। ये ट्रेन जिससे हम लोग आए हैं ये थी 9:29 की, आई है 9:32 पे नेरल।
इस स्टेशन को देखिए जो matheran_hill_station के सबसे करीब है।
एकदम गांव जैसे लगने लगता है स्टेशन के बाहर ही लगता है गांव में आ गए। पीपल का पेड़ स्टेशन के बगल में, छोटे छोटे घर, एक एक लाइट।
गांव जाके या फिर नेरल आके मुझे फील होता है कि रात होता कैसे एक्चुअल में।
कहाँ यहाँ पे अंधेरा होता है, मुंबई में तो हर जगह जगमग जगमग लाइट ही लाइट रहती है।
बड़ा कम बना है भाई।
मम्मी कहाँ गई?
चेन्नई वाले ने सिर्फ 150 बनाया। मम्मी पीछे।
पीछे देखिए, यहाँ से भी गणपति बप्पा चले गए आज, मतलब सब जगह से गए, लेकिन अब जो पंडाल है सुना सुना लग रहा है, एकदम अंधेरा है। और आवाज़ सुनिए, आवाज़ जो गांव में आता है, ऐसा आवाज़ हम लोग मुंबई में मिस करते हैं। ध्यान से सुनिए।
हाँ, धीरे धीरे सुना होगा आपको।
सही गाँव समझ
नहीं आएगा। मम्मी कह रही इसे पूरा गांव ही समझना चाहिए। हाँ गांव है, अच्छा है, शहर हो भी ना। <laughs>
बस ये एक काम किए कि ये रोड बन गया।
हम लोग पैदल चल के जा रहे हैं क्योंकि स्टेशन से 5 मिनट पे ही मामा जहाँ पे रहते हैं वो बिल्डिंग है। आज सामने से एक गाड़ी आ रही है तो मेरे चेहरे पे लाइट आया। <laughs> ये आ गया बिल्डिंग, मामा जहाँ रहते हैं। और हमें यहीं से शॉर्टकट रास्ते से आना है, छोटे वाले गेट से, इस गेट से। जैसे गांव में पगडंडी रास्ते होते हैं वैसे रास्ते। चलो चलो चलो, जल्दी जल्दी चलो। यहाँ पे गणपति जी हैं परमानेंट वाले।
और फाइनली हम लोग मामा के घर पे पहुंच गए हैं और यहाँ पे आके एक सुकून मिलता है। यहाँ हल्का हल्का हवा रहता है, ऑक्सीजन लेने में भी आसानी होती है।
हमें जाना है सेकंड फ्लोर पे। बिल्डिंग कितने फ्लोर की है? 3 4 5, 5 फ्लोर की। देखिए पार्टी की तैयारी सब लोग पहले से कर लिए हैं लगता है। ओ श्रुति,
में जाना पड़ेगा।
अच्छा पैर छू रहे हो।
रात के 12:05 हो चुके हैं और अब हम सब देंगे मामी को जन्मदिन की ढेर सारी बधाइयाँ।
शर्माओ नहीं, खा लो, अरे खा लो।
मैं नहीं खाऊंगी।
और मामा ने तैयार किया है मामी के लिए डांस, देखते हैं।
आज के इस छोटे से ब्लॉग में इतना ही। बहुत ज़्यादा मस्ती हुआ, बहुत ज़्यादा मज़ा आया था। पूरा वीडियो आप कल के ब्लॉग में देखिए, मामा का डांस और बहुत सारी चीज़ें। Thank you for watching.